हेलो गाइज मैं हुनेधी शर्मा और NCRT समरी यूट्यूब चनल पे आपका सागत है आज हम करने वाले हैं क्लास एट की हमारी पॉयम है इस पॉयम में जो रॉबर्ट फ्रोस्ट और इस पॉयम में जो रॉबर्ट फ्रोस्ट है वो एक ट्रेवलर की हमें बात बता रहे हैं कैसे एक ट्रेवलर एक दिन गुजड़ता हैं एक जंगल के नजदीक से शाम की बात है तो वो क्या क्या करता है So बसक्ता है Whose woods these are I think I know Whose woods Woods means jungle यह jungle किसका है I think I know मैं सोचता हो कि मुझे पता है कि यह jungle किसका है His house is in the village though और उस आदमी का जो घर है जो आउनर है इस जंगल का जो मालिक है इस जंगल का उसका जो घर है वो गाउं में है He will not see me stopping here और उसने मुझे नहीं देखा होगा यहां रुकते हुए कि जो इस जंगल का मालिक है उसको नहीं पता होगा कि मैं यहां पर रुक गया हूं तो वोच इस वोड्स फिल अप विद स्नो और वो जो ट्रैवलर है वो यहां पर रुका है क्या करने के लिए तो वोच देखने के लिए इस वोड्स उसके जंगल को फिल अप विद स्नो जो की बरफ से बिलकुल भर चुका है स्नो फोल हो रही थी तो जंगल में आपने देखा बिल्कुल भर गया है माई लेटल होट मस्ट इंक के कुईर कुईर मीन अजीब चिक है अब जो ट्रैवलर है वो कहां किसे जा रहा था एक कैरियेज से चीक है एक जिसे गोड़ा गोड़े बैठके जिसे जो जाते ही है तो वह ऐसे जा रहा था तो वह क्या कहता है कि जो मेरा वूट्स एंड फ्रोजन लेग एक साइड तो इतने गहरा गना जंगल है दूसरी साइड जो जील है वो बिल्कुल जम चुकी है उस पर बरफ जम चुकी है एक ऐसी जगहा पर रुखना जहां पर एक साइड तो जमी हुई बरफ की जील है और दूसरी साइड गना जंगल है और ना वहाँ पर कोई farm house है जिस पर हम रात को stay कर सके और कितनी अजीब बात है कि मैंने अपने घोडे को वहाँ पर रोका है the darkest evening of the year और यह है साल की सबसे darkest evening थी ठीक है क्योंकि ठंड की जो evening होती है बहुत darkest होती है वो बिलकुल सुन सनाटा होता है हर जग है और जंगल में एक तरफ तो वो जमी हुई जील है और दूसरी तरफ बहुत बरफ गिरा हुआ जो है जंगल है तो यह darkest evening of the year वो ला गया है he gives his hardness bell he यहां पर use हुआ है horse के लिए तो जो traveler का जो horse है उसने क्या दिया hardness bells a shake जैसे जो गले में जैसे आपने देखा होगा ना कि जैसे जो हमारे जानवर होते हैं जो हमारे pet animals होते हैं गले में एक bell बांदते हैं तो वो अपनी ऐसे hardness bell को थोड़ा से खीचता है यह पूछने के लिए जो horse है वो अपनी hardness bell को हिलाता है दा ओनली अधर साउंड दस्वीप ओफ इसे विंड एंड डाउनी फ्लेक अब देखो इजेंटल विंड डाउनी फ्लेक सोफ्ट एंड फलफी स्नौफलेक्स अब मतलब वहां पर दा ओनली अधर साउंड दस्वीप वहां पर जो एक और आवाज थी जो बह रही थी वह केवल क्या थी जैसे आपने देखा होगा ना बिल्कुल जो एक विंड चलती है हलकी हलकी सोफ सी जो विंड होती है साथ में स्नौफोल की वह है लेकिन साथ में केवल वही आवाज वहां पर थी ठीक है दा वूर्ट्स आर लवली ने क्या क्या decision लिया कि मैं यहाँ पर सोने की बजाए अगर यहां पर रुकूंगा तो मैं यहां पर सो जाऊंगा और इससे पहले मैं यहां पर सोओं उससे पहले जो है ट्रैवलर ने ये decision लिया कि मैं कई मिलो तक चल पड़ूँगा तो उसने जो ट्रैवलर था उसने वहाँ से जाने का decision लिया है ट्रैवलर उस रात वहाँ पर stay नहीं करता है ट्रैवलर ने वहाँ से जाने का decision लिया है बहुत easy poem थी Robert Frost जो है हमारे American poet है वह एक natural poet है उन्होंने कितनी सारी poems लिखी है उन्होंने ठीक है उनकी सारी poems आपको नेचर से related मिलेंगी I hope आपको यह poem भी अच्छे से समझ आ गई होगी और poem समझ आई है तो channel को like करें शेयर करें और subscribe करें कल फिर मिलते हैं इने वीडियो के साथ के लिए बाई बाई